चलिए, आगे बढ़ते हैं साध्यों, एक गजब की चीज़ आपके साथ साजा करने जा रहे हैं, देखे, हैं अंतरराष्ट ये खबर, लेकिन इससे भारत का इतिहास भी जुड़ा है, इतिहास, कल्चर सब जुड़ा हुआ है, इंटरस्टिंग न्यूज है, आएए पढ़त रहे हैं, वह आपको इस सेशन के माध्यम से समझ में आएगा, चलिए मैं आपको अब बताता हूँ, देखो बढ़ा, एक न्यूज है, वह मैं आपको समझा रहा हूँ, न्यूज क्या है, जैसे लोग जो यूट्यूब पर आपको दिखाई देते हैं, यूट्यूबर है, व उन्होंने अपने गले में एक ऐसा necklace, एक ऐसा हार पहना, जिस हार में लगा हुआ diamond, Indian था, अब आप पूछेंगे ये क्या मतलब हुआ, गले में पहना हुआ diamond जो है, वो Indian है, इस बारे से क्या मतलब निकला, Indian माल पहनना बना है क्या, मना नहीं है, मुद्दा ये है कि वो चोरी का है, ओ भाई साब, वो जो हम सुनते थे बाबा दादियों की कहानी में, कि एक राजा था, उसका हार चोरी हो गया था, ये वो वाली कहानी है क्या, हमने का बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप, राजा हिंदुस्तानी था, आमिर खान की बात नहीं कर रहे हैं, राजा हिंदुस्तान का था, हिंदुस्तान में एक जगए पटियाला का था, पटियाला के जो ये राजा हैं, इनके बारे में भी हम आपको बताएंगे, फिलहाल के लिए आप इतना जान लीजिए, से भी पहले वाले जो सी एम थे कैप्टेन अमरिंदर सिंग के बाबा यानि दादा पापा के पापा उनका हार था वो हार पहना किसने एम्मा चैंबर लिन ने ये कौन है यूट्यूबर है सर ये हार पहन लिया इन्होंने कहां पहन लिया चोरी कर लिया तो पकड़ क्यों नहीं लेती पुलिस चलिए चर्चा करते हैं अब चर्चा है कहां पहन लिया तो चलिए थोड़ी से आपको तस्वीरे दिखाते हैं हमारा हाना कि आपको इन तस्वीरों को दिखाने का कोई जहुद सारे लोग इस तिन तस्वीरों को देख करके awkward भी feel करेंगे आपके गारे गुरुजी थोड़ी सरम सी आ रही है मत दिखाईए देख लीजिए इन्हीं में से किसी एक ने तस्वीर में पहना हुआ है या आपको कुछ तस्वीरें यहां दिख रही हैं आपके से कई लो कुछ और बन के आएं है इनको पता ही नहीं कि पहनना क्या था इसे ही यह मेडम तो मतलब पता ही नहीं है कि कौन मेडम है जो आ गहीं है आप यह आ असल में ये जो इवेंट है जिसमें पहन करके आए है इस event का नाम है मैट गाला event मैट गाला event जिसमें इस प्रकार की celebrities इस प्रकार के तमाम प्रकार के वस्त राभूशर पहन कर पहुंची है अब यह मैट गाला event क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिए फिर हम थोड़ा और मुद्दे की तरफ बढ़ेंगे देखिए यह मैट गाला जो है यह एक कॉस्ट्यूम इंस्टिट्यूट है गाला के नाम से उसके द्वारा आयोजित करवाया जाने वाला एक ड्रेस के ऊपर समझे की एक आयोजन है एक कारेक्रम है जिसे Metropolitan Museum of Art Costume Institute in New York City के द्वारा आयोजित करवाया जाता है इधर देखिए मैं आपको एक बात दिखाओं यहाँ पर किसके द्वारा आयोजित करवाया जाता है यह जो शब्द है मैट गाला इसमें मैट इस्टेंड्स फूर मेट्रोपॉलिटन और गाला इस्टेंड्स फूर यहाँ पर म्यूजियम ऑफ आर्ट कॉस्ट्यूम इंस्टिट्यूट गाला इसको वोग नामक अच्छा आप मेंसे कुछ लोग जो की फैशन इंडस्ट्री को फॉलो करते होंग उनमें से वोग जो मैगजीन है या फिर आयोजक समझ लीजिए फैशन के छितर में बहुत बड़ी चीज है वोग है ना उनके द्वारा इस कारेकरम को आयोजित करवाया जाता है इसकी स्थापना एलिनॉर लेंबर्ट ने की थी इसमें होता क्या है मैं आपको वो बता देत कि इनके उपर लोग बड़ा बड़ा आयोजन कर सकें जैसे स्पॉंसर्शिप दे दी अपने भी कई फिल्म स्टार्स इस मैट गाला के अंदर न्यू यॉर्क में अपना प्रदर्शन करने जाते हैं 2019 में प्रियंका चौपड़ा गई थी असल में यहां पर हर फिल्म स्टार या फिर हर बड़ी सेलिब्रिटी जाना चाहता है वो इसलिए कि उसके जाने से जितना जादा वो वाइरल होगा जितना जादा वो फिल्म मैगजीन की फ्रंट इमेज पर आएगा उसकी ब्रांड वैल्यू उतनी बढ़ जाएगी असल में मैट गाला को जो उदेश है वो यह है कि यहां पर बड़ी मात्रा में इस फ्रकार के वस्तर पहनाए जाए और जितना पैसा इकटा हो उसको चैरिटी के काम में लिया जाए यानि कि समाज के लिए दान करके काम में लिया जाए यह किसका उदेश होता है यह उदेश होता है मैट गाला के आयो जपों का ठीक है थोड़ा confusing है कि पहले तो करते क्या हो और फिर पैसा आ गया उसको charity में दे देते हो ठीक है charity के उपर कई बार आपने tournament भी होते देखे होंगे तो उन्ही किरिया कलापो में से यह एक event है यह मैंने event के बारे में आपको एक basic सी जानकारी देने का प्रयास किया हम क्यों यह जानकारी जान रहे हैं हम जान रहे हैं इन YouTuber के बारे में जिनका नाम है Emma Gamerlin इनका क्या कारनामा है इनके गले में ये एक आपको हीरा दिखाई पड़ रहा है इधर अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो हीरा आपको यहां दिखाई पड़ रहा है असल में ये भारत के पटियाला के जो राजा थे उनके गले में डले हुए हीरे की ही original piece है यनि जो राजा जी के गले में था वो इनके गले में है अब राजा तो बचे नहीं क्योंकि केप्टन अमरिंदर सिंग साहब के बावा है ये अब इनका तो देहावसान हो चुका लेकिन ये यहां से यहां कैसे पहुँच गया हाँ आला कि आप कई प्रकार के यहां पर दावे कर सकते हैं लेकिन उसका यहां कोई आचित्ति नहीं है क्योंकि इतिहास सारी बातें बताता है पहले मैं आपको इस हीरे की खासियत बता देता हूं बाकि सब बाते साइड में अटा दो अगर कैलकुलेटर हो तो कैलकुलेशन कर लेना इस इकलौते हीरे की कीमत यह जो दिख रहा है इसकी कीमत है 21 मिलियन डॉलर जल्दी जल्दी कैलकुलेट कर लीजिए और कितना करोड बना वो मुझे बता दीजिए प्रवाइड़ 55 रुपे का ही एक डॉलर रख लो तो भी कैलकुलेट करके बता दो कितना 21 मिलियन डॉलर एक मिलियन में 10 लाख होता है यानि की 2 करोड 10 लाख डॉलर 2 करोड 10 लाख डॉलर को 55 से गुना कर दो मैं अगर सही हूँ तो 300 करोड रुपिया उतने का ये एक हीरा है जो गले में डला हुआ है आपका दिमाग सन हो जाएगा भाई साब ये क्या है एक यूट्यूबर और उसके गले में इतना बड़ा माल निश्चित ही चोरी का होगा बिलकुल यही तो इंटरनेट की दुनिया के लोग कह रहे हैं कि इतना महंगा माल इसके गले में कैसे तो आईए मैं आपको थोड़ी और जानकारी देता हूँ असल में ये जो गले में इनके माल डला है या फिर हीरा डला है ये दुनिया के टॉप टैन बड़े हीरों में से एक है दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा हीरा है ये डाइमन्ड है इसको एक कंपनी जिसका नाम है कार्टियर उसके दुआरा प्रमोट किया गया था यानि कि ये तो मैडम के वालेक मॉडल है माल तो कार्टियर नाम की कमपनी का है जिन्होंने एमबा चेमबर लिन को ये वाला माल पहनाया जो कि महराजा भुपेंदर सिंग आफ पटियाला का था उमीद है कि आप लोगों को ये बात समझ में आए अब आपके दिमाग में एक बात और समझ में आएगी सर यही चीज पहन करके क्यों गई क्योंकि इसकी थीम रखी गई थी और वो थीम थी गिल्डेड ग्लैमर एंड वाइट टाई अंग्रेजी जितना जानते हो उतना जान लो लेके दे ले देने का कोई मतलब नहीं है मतलब ये कहा गया था कि अमरीका के इतिहास में सोने का या फिर हीरे जवारात का जो इतिहास रहा है एंसियेंट टाइम में जो गोल्ड पहना गया या फिर जो स्टॉन्स पहने गये उनको याद करते हुए इसका आयोजन किया गया था किलियर है किस कारेक्रम को यहाँ पर दो तारिक को आयोजित किया गया कॉस्टीम इंस्टिटूट के द्वारा इसका आयोजन हुआ फिर साहब थोड़ा आगे बढ़ते हैं सर ये जो आपने बताया ये कोही नूर जितना बड़ा है क्या कोही नूर तो दुनिया का नूर है लेकिन उसके बावजूद भी ये दुनिया का सातवा सबसे बड़ा हीरा है इस सातवे सबसे बड़े हीरे का नाम दे बियर्स डाइमंड है क्या नाम है दे बियर्स डाइमंड ये देवियर्च डाइमंड असल में विपिंदर सिंग सहाब का था सवाल बड़ा ये है कि ये पहुँच कैसे गया पत्थ बताते हैं कि ये जिस गले में था जो इस नेकलेस में था वो पटियाला नेकलेस के नाम से जाना जाता था जो 1928 तक तो हिंदुस्तान में ही था मेरे प्यारे साथियों भारत जिस समय अंग vine recipes का पराधीन था उस समय ये है नेकलेस हिंदुस्तान में ही था लेकिन उसके बाद ये हैं नेकलेस चोरी हो गया नेकलेस में केवल दाबियर नाम से डाइमंड ही नहीं इसके अलावा लगभग तीन हजार छोटे छोटे डाइमंड प्लेटिनम पर और भी लगे हुए हैं लेकिन वो सब अब चोरी हो चुके हैं अब तो केवल दाबियर नाम का जो बड़ा डाइमंड है वही बचा है मेरे प्यारे साथियों ये पटियाला नेकलेस के नाम से असल में ये पूरा नेकलेस हुआ करता था आप वैल्यू सोच के देखिए करोडों में जो वैल्यू है वो तो आप सोच कर देख सकते हैं जिसकी आज कीमत 300 करोड से उपर है केवल एक हीरे की उसके साथ 3,000 चोटे मोटे हीरे और लगे हैं प्लेटिनम पर लगा हुआ है यानि कि ये हीरा भी अगर ये पूरी के पूरा नेकलेस भी पाकिस्तान को मिल जाए ना तो उसका करजा उतर जाए आप सोच के देखो कितना ब जीडीपी में आके खड़ा हो गया हलके में मत लीजी अपने आपको आगे सुनिए तो यहां पर मेरे प्यारे साथियों ये जो देबियर नाम का डाइमंड था ये मिस्टीरियसली 1960 में गायब हो गया लोगों का कहना है कि ये सेवन्थ लार्जेस्ट डाइमंड है जिसकी आ जायब हुआ 1948 के बाद 32 साल बाद इसे लंडन में 1982 के अंदर देखा गया किसी ने अपने यहां पर इसका आउक्षन रखा लंडन के अंदर ये दिखाई पड़ा यहां पर इसका आउक्षन रखा और उस आउक्षन में कार्टियर नाम की इस कंपनी ने इस डाइमंड को पर आप पुछेंगे तो विवाद क्या है अभी भी विवाद समझ नहीं आया विवाद यही है कि जब हमने बेचा नहीं तो ये बाहर गया कैसे और जब हमें दिख चुका है तो हमें वापस मिल क्यों नहीं रहा है चाहि ब्रिटिन की महरानी के ताज पर डला हुआ कोहिनूर हो या पटियाला के महराज के गले में लगा हुआ दबियर हो अगर आज ये भारत में नहीं है तो इसके लिए भारत को प्रयास करना चाहिए ऐसा इंटरनेट के दुनिया पर रहने वाले सिटीजन्स जिने कहा जाता है उनका कहना है उमीद है कि आपको ये जानकारी तो समझ में आ गई होगी अब थोड़ा वबिंदर सिंग सहाब के वारे में भी जान लीजिए मेरे प्यारे साथियों वबिंदर सिंग सहाब पटियाला के राजा 12 अक्टूबर 1891 में में पैदा हुए और 1938 में इन ने चलाया.. इनकी बारे में आप इस्तथि से जान सकते है कि यह कितने पैस्य वाले ते लिए कि डिए स्टेट बैंक आफ प्तियाला है ना पूरी तरह से जान चुके होंगे कि केप्टेन साव है कौन ठीक है बढ़े आगे अब कई लोग लिख रहे हैं कि सब्सक्राइब करेंगे जो करना है करिए हमने जो आपको जानकारी देनी थी दे दी आप सेशन से एर करिए चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करिए मेरा रेफरल कोड है अंकित 10 जिसका यूज़ करके आप अनकेडमी पर 10% का डिसकाउंट प्राप्ट कर सकते हैं फिर चाहे वो कोई सी भी केटेगरी हो SSC, Banking, Railway, UPSC, State PCS किसी भी जगह पर अगर आप मेरा रेफरल कोड अंकित 10 यूज़ करते हैं अनकेडमी की किसी केटेगरी पर तो आपको वहाँ पर उपस्ते सभी क्लासेज चाहे वो लाइव हो, रिकॉर्ड हो, पहले से हो, उस सारी क्लासेज आपको देखने का मौका मिलता है उस केटेगरी विशिश के अंदर फिलहाल के लिए आप सबको मैं प्लस के फीचर्स बता देता हूँ कि हमारे यहां पर प्लस कोर्सेज में क्या-क्या आपको दिया जाता है जैसे study material, study का planner पढ़ना कैसे है, expert की guideline, test का analysis, personal guidance, structured course, unlimited access, live classes, weekly test यह सब हमारे प्लस कोर्सेज पर अविलिबल होते हैं आजकर हम लोगों के द्वारा एक iconic class और शुरू की गई है, ऐसे से category में भी की गई है जिसमें कि आप से जब doubt one to one पूछे जाएं तो आपको प्रात्मिक्ता दी जाएं तो प्रात्मिक्ता के आधार पर अनकेडमी पर जब आप हमारे साथ में बात करें तो आपको प्रात्मिक्ता base raise hand का feature दिया जाता है असल में अनकेडमी पर educators के साथ students की बात करने का एक ऐसा feature डवलप किया गया है जिसमें कि आप teacher से सीधे application के माध्यम से बात कर सकते हैं और अपने सवाल पूछ सकते हैं इतना ही नहीं आप अपने सवालों को भेज करके भी हमारे साथ doubt confirm कर सकते हैं जल्दी ही prices बढ़ने वाली हैं ऐसी इस्थती में यदि आप अगर subscription लेना चाहते हैं तो अभी लेने iconic subscription अगर मैं SSE की case में बात करता हूँ तो आपको बहुती nominal कीवद पर 7800 रुपीज में प्राप्त होता है जिसमें math, reasoning, english, gk सभी की classes उपलब्द होती हैं तो वहीं plus की case में आपको ये courses 6500 रुपे में प्राप्त होते हैं तो आप इसे access कर सकते हैं तो again use my referral code Ankit10 to avail this offer immediately, thank you